हेलो श्रेंट्स मेरा जिसका सेरा उतकर सेकिट में रतला मैं आपको बदबस वागत करता हूँ जैसा कि मैं पहले प्रतिशत का चेप्टर पढ़ा चुका हूँ आपको लाभानी भी मैंने पढ़ा है और अब मैं ओसत चेप्टर लेके आया हूँ ठीक है आप ओसत का मैं आज आपको बेसिक कॉंसर्ट बताओंगा फिर धीर धीर हम आगे चलते रहेंगे इसमें मैं आपको MP पुलिस कॉंस्टेफल, MP पुलिस सबस्पेक्टर, NTPC, SSE, SSE, GD, Army सारी त्यारिया हो जाएंगे क्योंकि हम बेसिक से लेके एडवांस तक जाएंगे तो उसमें सारा कवर हो का योग बटा परिणामों की संक्या, अच्छा परिणाम क्या हो सकते हैं, अगर स्कूल के अंदर छात्रों की बात करें तो छात्र परिणाम हो है, किराने की दुकान पर पेन की बात करें तो पेन हुए, या किराने की दुकान पर अगर खादी सामगर की बात करें तो जो प इसें प्रकार का गर तीसरा सुत्र ग्याद करना हूँगा, तो वो भी हमारा इसी से find out हो जाएगा ठीक है चलिए हम particular questions करेंगे पहला question पहला question में आपकी screen पे दिखेगा पहली question आपकी screen पे A, B तथा C के आयू 32, 36, 46 वर्ड से इनके उस्ट आयू कितनी है question पहला है A, B तथा C की आयू 32, 36, 46 वर्ड इनके उस्ट आयू कितनी है अब दिखें उस्ट आयू कितनी है उस्ट बराबर आपको तीन मेंबर दिख रहे है तीनों के आयू 32, 36 और 46 इनको जोड़ कर अगर मैं तीन का भाग दे दूँ तो मेरे पास average आ जाएगा ठीके अगर 32, 36 और 46 को अपन तीनों को जोड़ते हैं ठीके तो कितना होता है 6, 2, 8, 6, 14, 11, 14 ठीके बटे 3, 33, 38 यानि कि इनका अगर हम अलग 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 आई उनना बोल के अगर इनका बोलें कि तीना का average कितना आएगा 38 वर्ष ठीके नेक्स कोशन आप दिखेगा आपके स्किन पर नेक्स मतब सेकेंड टाइप है उस्ट के एक कक्षा के 31 चात्रों का आउसत भार 30 किलो ग्राम है यदि अध्यापक का भार भी सम्मिलित कर लिया जाए तो आउसत भार में 500 ग्राम की व्रद्धी हो जाती है अध्यापक का भार कितना है तो मेंबर तो हो गए 32 अध्यापक सहीद ठीक है अध्यापक का भार भी सम्मिलित कर लिया जाए तो उसत भार में 500 ग्राम की व्रद्धी हो जाती कितने ग्राम की व्रद्धी हो जाती है 0.500 यानि 30 किलो और ये 500 ग्राम इनका अगर अपन मल्टिप्लाई करते हैं कितना होता है 0.32639 ठीक है 960 और ये 966 ठीक है 966 किलो ग्राम 976 अब आप देखिए मैं आपको रफ वर्क में छोड़ा सा एक बताना चाहता हूँ रफ कारी में देखेगा अब इदर कि यदी जब तक 31 सारे रफ कारी में आपको बताना चाहता हूँ ठीक है देखेगा जब तक 31 चाहतर है तब तक टोटल हमारे पास 930 आया लेकिन जैसे अध्यापक सहीद 32 होगे तब टोटल हमारे पास 966 अगर मैं इसमें घटा दूँ तो मेरे पास कितना आएगा 46 अचा 31 चाहतर है और 32 अध्यापक सहीद इसमें घटाऊँगा तो मेरे पास एक बचेगा और एक जो बचेगा वो अध्यापक ही होगा तो अध्यापक के लिए ठीक है वेट केतना निर्धारित हुआ 46 किलोग्राम और ये 46 किलोग्राम ही आपका अंसर होगे ठीक है एक बार बता रहा हूँ 31 चाहतरों का उसत 30 है पांचो किलोग्राम ये अध्यापक सब्चेगा तो एक जो बचा अध्यापक का भार कितना निर्धारित हुआ 46 किलोग्राम ठीक है देखें नेक्स कोशन देखिएगा अच्छा इन किसी कोशन के लिए पेंट चलाने का अवश्यक्तना है थोड़ा सा आपको into fast करना है बस और कुछ नहीं है एक नाव के 10 नाविकों में से 56 किलोग्राम भार वाले व्यक्ति के स्थान पर क्या कुशन क्या बोला एक नाव के 10 नाविकों में से 56 किलोग्राम भार वाले व्यक्ति के स्थान पर नया व्यक्ति आने से और सद भार में 800 ग्राम की व्रद्धी हो जाती है तो नए नाविक का बाहर कितना है ठीक है अब दीखे मैं इसके बिल्कुल आपको short trick बताने वाला हूँ एक diagram से बताऊंगा आज ठीक है next time आप direct verbally बना लेंगे ये for example ये एक नाव है अब इसमें 1, 2, 3 एक काम करते हैं नाविक को हम ब्लेक कलर का यूज़ करते हैं ताकि बहुत अच्छे समझना है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और ये 10 अब दीखेगा member कितने 4, 4, 8 और ये 10 अब उसमें बोला एक नाव के 10 नाविक को हम 56 किलोग्राम भार वाले व्यक्ति के इस्थान पर मान लिए ये 56 किलोग्राम भार वाला व्यक्ति है और ये यहां से यहां आ गया ये भार खड़ा हो गया ठीक है 56 किलोग्राम भार वाले व्यक्ति के स्थान नया व्यक्ति आने से तो इस जगा यहां से कोई नया व्यक्ति आया और ये यहां पर आया नए विक्ति आने से ओसत भार में क्या होता है 800 ग्राम की व्रद्धी हो जाती है तो आप देखे ओसत में 800 ग्राम दस मिम्बर है ओसत में अगर 800 ग्राम की व्रद्धी हो रही है तो कुल कित्ते की व्रद्धी हो रही है 8000 ग्राम की पुल गित्ती बरती हो और चुक्कि आपको पता है एक किलो ग्राम में होते हैं एक हजार ग्राम तो आठ हजार तीक है ग्राम तो आठ हजार ग्राम में कित्ते किलो ग्राम होंगे तो भी यह आठ किलो ग्राम यानि कि 8 kg की overall व्रद्धी हो रही है अब देखो 56 kg वाला बंदा अगर यहां से बाहर खड़ा हुआ है और जो जा रहा है वो 8 kg जादा लेके जा रहा है यानि कि 56 के साथ में हम यह 8 kg जादा लेके जा रहा है तो यहां पर जो बंदा आ रहा है वो कितना वजन लेके आ रहा है 64 kg और वो 64 ला रहा है तो यह तो वो 56 से जादा है 64 और जो जादा है 8 kg वो सभी 10 मिंबर में 8-800 ग्राम बट रहा है ठीक है तो 64 kg आपका आंसर होगे अब इस question का एक logical point बताता हूँ इस particular question में इसा बोला जस नाविकों में 56 kg भार वाले व्यक्ति किसता है अब नया व्यक्ति आने तो उस्वत भार में कितने 800 ग्राम की व्रद्धी हो जाती है तब आपका आंसर कितना हूँ 56 प्लस 84 और यदि यह बोलता कि 800 ग्राम की कम हो जाती है तो आप 56 में से 8 गटा देती तो 48 आपका आंसर simple next time इसमें question में बनाना ही नहीं है कुछी भी वर्बली करना है ठीक है next question ठीक है next time 11 परिणामों का उस्वत 50 है यदि परतम 6 परिणामों का उस्वत 59 तता अंतिम 6 का अंतुण 52 हो तो 6 परिणाम क्या होगा Question आपकी पर अपकी स्क्रेणी पे देखेगा 11 परिणामों का उस्वत 50 है तो 13 परिणामों का उस्वत 50 है याने कुल कितना हो गया है है 550 अब आपको बूला होगा प्रतम 6 परिणामों का उसत 59 और अंतिम 6 का उसत 52 प्रतम 6 परिणामों का उसत 59 और अंतिम 6 का उसत 52 टोटल हम देखेंगे तो 6 नमा की कितना हुआ 6 नमे 54 चोपन का 4 हसिल 5 6 चोप 24 और 5 उनतिस इधर देखेंगे 6 दूना 12 तो हसिल 1 चे पंजे 30 और 31 चे और 6 कितने परिणामों के 12 इधर देखेंगे 4 और 2 कितना हो गया 6 9 10 0 हसिल 1 3 2 5 और कितना हो गया 6 6 अब आप देखें टोटल 11 परिणाम है तो टोटल 550 और 6 और 6 मिलकर तो 12 परिणाम होरे टोटल 606 अब यह क्या कहना चाहरा है मैं छोड़ा साब को एक डाइग्राम से बताता हूँ यह तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और 11 अब देखें ग्यारा परिणाम है तब तक तो है 550 अब परत्थम 6 यानु इक दो तीन चार पांच और यह चे ठेक यह तिन यह तीन और यह तीन चे कहा अगर देखें तो यह टोटल है 294 और अंतिम 6 यान दो तीन चार पांच और यह वाला छे यह अंतिम छे का देखें तब है यह 606 अब आप देखें यह वाला तो है डबल बार रिपीट हो रहा ना इसलिए यह 12 हो रहा है और हमको यह तो निकालना है उसमें क्लियर आप से कहा है छटा परिणाम क्या होगा बस तो आप क्या बारा में से ग्यारा गया तो एक आया और एक जो आया आपका छटा परिणाम ही हुआ इस्टूडेंट क्या होता है कंफूज होते कि सरी तो एक आ रहा है छटा वगरा समझ में कुछ नहीं है इसलिए मिन आपको यह डिटेल बताया पांतो पचास में से यह आपन शे इस बात है ठीक है यह ना चले नेक्स कोष्टन आप दिखेगा ठीक है अब दिखें आप दिखें आप नेक्स कोष्टन किसी वर्ष में परिवार के प्रतम तीन महा अगले चार मह तता अंतिम पांच महा के ओसत खर्च ठीक है आट जार चार सुरुपे मासिक दस जार असी रुपे मासिक तता 10,608 रुपे मासिक है तता वार्षिक बचत 8,640 है तो इस परिवार के अवसत मासिक आई कितनी है आप ध्यान रखेगा कि कोई भी बंदा अगर मही कुछ भी कमाता है तो उसमें वो दो चीज़े कर सकता है खर्चा करता है और बचत करता है तीसरी चीज़ कुछ होती ही नहीं है खर्चा और बचत अब इसमें पूरे वर्ष का चिठा दिया है और पूछा मासिक है कैसे निकालेंगे प्रतम तीन माह अगले चार माह और अंतिम पाँच माह यानि चार तीन सात रुपाच है बहरा महीने हो गए प्रतम तीन माह के लिए बुड़ रह यह क्या है खर्चा है और बार्षिक बचत है 8,640 यह खर्चा करने के पाद वह बचारा 8,640 सबकों मैं जोड़ दूँगा अधिकों सबका मैं मल्टिप्लाइ करता हूँ तो इसका तो हो गया 25,200 इसका हो गया 40,320 इसका हो गया 50,35,35 और 58,40 त्रेपन हजार चालीस ठीक है प्लस यह बचत देने के पूरे साल का यह इंकम का चिठ्था आगया हमर पास कितना गया 1,67,200 अब यह पूरे साल का लेकिन उसको क्या चाहिए उसने क्लियर का है परिवार के ओसत मासिक आए तो ओसत मासिक आए के लिए मुझे 12 से भाग देना पढ़ेगा ओसत मासिक आए 12 से मैंने भाग दिया तब मेरा आंसर कितना आया 12 एकम 12 भागनी चाहिए उसकी 12 चंग बहुत तो डबल जिरुदा सजा 600 रुपए चिक है यह ना जैनि खर्चा और बचत नेक्स्ट कुशन है एक सब्ता समार मंगलवार बुधुवार का उसत ताप मान 40 दिगरी सेंटीगरेट था यदि गुरुवार का ताप मान 38 दिगरी सेंटीगरेट हो तो समार का ताप मान कितना था गुरूओर काताप मान 28 सेंटीग्रेट हो visit थो सवंबार काताप मान कितना था एक बार कोश्वन रिपीट कर रहा हूं है आप देखेगा आप इसकी पर भी देख रहा है किसिसफ़ता सवंबार मंगलवार तेथा बुधोओर का उसफद ताप मान 4ром centigrade था मंगलवार बुधवार तता गुरुवार कारुसत तापमान 41 degree centigrade था यदि गुरुवार का तापमान 38 डीजरी centigrade हो तो सॉमस्World का तापमान कितना था अब दैखेएगा हम कैसे बणा रहे हैं सॉमवार मंगलवार और यह बूदवार अब ये तीनों का उसत ततापमान कितना दे रखा है आपको 40 दिग्री सेंटीग है अच्छा तो कुल के लिए आपको क्या करना पड़ेगा तीन का गुणा करेंगे को तीन है सौं मंगल रुपर तो कितना आया है ये 820 डिग्री सेंटीग है ठीक है ध्यान से कितना बूद तता गुरू वार का कितना बूला एक ताली सेंटीगड़ तो ये भी तीन मेंबर है तो 3 एकप तीन चोग 1220 डिग्री सेंटीगड अब आप ध्यान रिखें लाश्ट ये गुरू वार का तापमान 38 डिग्री सेंटीगड हो आब मंगल बूद और गुरू का अ अगर मैं इस टोटल में से गुरुवार का तापमन गटा दूं जो कि 38 दिग्री सेंटीड में तो मेरे पास आपको सोचे गुरुवार अगर यहां पर गया तो यहां मेरे पास बचे का मंगल और बूत अगर मैं गटा दूं ठीक है तो मेरे पास कितना बचाइगा देखते हैं इसमें से 40 उड़ाते हैं तो 60, 80, 85 गटाते हैं तो कितना बचाइगा 85 degrees centigrade अचाइ 85 बचा तो किस-किस का है मंगल और भूद का है और मंगल और बूद अगर मैं इस टोटल में से घटा देता हूँ तो मेरे पास सोम मार बचेगा, सिंपल सी बात है देखिए का आप इस तर, सोम, मंगल और भूद सोम, मंगल और भूद का मेरे पास टोटल है 120 degree centigrade और मेरे पास मंगल मुझे पता है और भूद यानि कि इन दोनों का मेरे पास टोटल है कितना 85 degree centigrade अगर मैं इसको घटा दूँ तो मेरे पास बचा 35 degree centigrade और बचा, मंगल और भूद इसमें से चला गया तो मेरे पास सोम मार बचा तो सोम मार का टेंपरेचर अपके पता है अब ध्यान रखिए अगर इसमें गुरुवार का टेंपरेचर अगर नहीं दिया हो वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिए, सबस्क्राइब पीज़ेए, ज़्यादा इसको शेर कीजिए ठीक है और इसके ताद हम MP Police Constable, MP Police Sub-Respector, SSC, GD, Army, ठीक है NTPC, NTPC का सेकंट टाया, ठीक है सारी तैयारी करे, Railway Group D, सभी ठीक है, आप इस ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा सबस्क्राइब पीछे और वीडियो को समझ में आता तो इसको बार बार रोटेट करके देखके आपको से clear जाएगे, ठीक है